हेलो स्टूडेंट्स, आज की ऑनलाइन क्लास का हमारा Topic है axis formation. आज हम इसका पार्ट सेकंड पढ़ेंगे, axis formation in amphibia. Now axis formation in amphibia, सबसे पहले पढ़ते हैं हम इसका एग कैसा होता है। एग है इसका मीजोलेसिथल एग है, ठीक है, जिनमें योक का अमाउंट ना बहुत कम है ना बहुत ज्यादा है, ठीक है। और इसमें होता है होलोब्लास्टिक cleavage, यानी कि cleavage कैसा है, कंप्लीट डिवीजन जिसमें होता है। अनइक्वल रेडियल cleavage है ये, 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 उम, योक के अमाउंट की वजह से योक वाले रीजन की जो सेल्स होती है वो बड़ी बनती है, जिन्हें हम मैक्रोमियर कहते हैं। और इसके अपोजिट रीजन पे यानी कि एनिमल पोल पे जहाँ पे योक प्रेजेंट नहीं होता है वहाँ की सेल्स जो होती हैं वो छोटी होती है, जिन्हें हम माइक्रोमियर कहते हैं। Now point of sperm entry, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये डिटरमाइन करती है dorsal ventral axis of larva, ठीक है। तो जहाँ से स्पर्म एंटर होता है वो एम्ब्रियो का वेंट्रल पार्ट बनाती है और इसका बिल्कुल 180 डिग्री पे अपोजिट एंड जो होता है वो इसका डोर्सल रीजन होता है, ठीक है। हमें पता है स्पर्म के साथ जो होता है स्पर्म का सेंट्रियोल भी ओवा के अंदर एंटर करता है और ये जो सेंट्रियोल होता है ये, अ, एग में माइक्रोट्यूबुल्स को ऑर्गेनाइज करता है। तो फर्टिलाइजेशन से पहले माइक्रोट्यूबुल्स इस तरीके से होती हैं और फर्टिलाइजेशन के बाद माइक्रोट्यूबुल्स जो होती है पैरेलली अरेंज हो जाती हैं, ठीक है। The microtubule allow the cortical cytoplasm to rotate with respect to the inner cytoplasm. और यही माइक्रोट्यूबुल्स क्या करती है, कॉर्टिकल साइटोप्लाज्म का रोटेशन जो होती है ये कराती है, ठीक है। तो वन सेल एम्ब्रियो में हम देखेंगे कि कॉर्टिकल साइटोप्लाज्म जो होता है वो 30 डिग्री सेंटीग्रेड पर रोटेट कर जाता है, ठीक है। इसे हम डायग्राम में देख सकते हैं बहुत अच्छे से। हाँ, इसमें हम देख सकते हैं ये साइटोप्लाज्म यहाँ से जो होता है इसका आउटर एरिया में जो कॉर्टिकल साइटोप्लाज्म होता है ये अब रोटेट कर गया है, ये रोटेट कर गया है यहाँ पे और ये, ये 30 डिग्री पे यहाँ पे रोटेट कर जाता है। और जैसे ही रोटेट करता है एग में एक रीजन डेवलप हो जाता है जिसे हम बोलते हैं grey crescent region. Okay, this expose a band of inner grey cytoplasm in the marginal region directly opposite to the sperm entry of point. ठीक है, this region is called grey crescent, this one. ठीक है, where the gastrulation will begin. ठीक है, the microtubule are very important. They initiate the dorsal ventral axis and anterior posterior axis. Okay, तो सबसे पहले डिवीजन के बाद क्या होता है, सेल कंटिन्यू जब डिवाइड कर दिए तो उसके बाद सबसे पहली स्टेज बनती है मोरूला, जहाँ पे कोई भी स्पेस जो होती है इस एक्ट के अंदर नहीं पाई जाती है। ये कॉम्पैक्ट मास जो है यहाँ पर बनता है, ये एम्ब्रियो कहलाता है मोरूला। और लगभग 128 सेल स्टेज पर इसमें कैविटी डेवलप हो जाती है और ये एक नया एम्ब्रियो बना लेता है जिसे हम बोलते हैं ब्लास्टुला, और इस कैविटी को कहा जाता है blastocoel cavity. Okay, now the Greg के दो वर्क होते हैं, पहला गैस्ट्रुलेशन ये स्टार्ट करता है और दूसरा ऑर्गेनाइजर का फॉर्मेशन जो होता है ये करता है। ब्लास्टोसील के भी दो फंक्शन होते हैं, क्या क्या है? It permit the cell migration during the gastrulation. Okay, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है इसका कि सेल माइग्रेशन के लिए ये सेल को अलाउ करती है। ठीक है, and it permit the cell beneath it from interacting, interacting prematurating with the cell above it. Okay, तो क्या होता है एक्चुअल में, ये जो ऊपर की जो सेल्स होती हैं, या यूँ कहें कि ये ब्लास्टोसील के अपर की जो सेल्स होती है उनको ये नीचे जो वेजिटल मोस्ट सेल्स होती है इनके साथ फ्यूज ये नहीं होने देती, मिलने नहीं देती है। ठीक है, न्यूकूप ने 1973 में बताया था, अपना एक एक्सपेरिमेंट किया, उन्होंने एम्ब्रियोनिक की, एम्ब्रियोनिक न्यूट के एम्ब्रियो की सेल ली, ठीक है, और ये उन्होंने कहाँ से ली, एनिमल हेमिस्फेयर से, ठीक है, और ब्लास्टोसील के रूफ पे से, और उनको प्लेस किया यो की वेजिटल रीजन पे। तो उन्होंने कहा, उन्होंने देखा they differentiate into the mesoderm instead of ectoderm, जबकि वो क्या बनाती है, एनिमल हेमिस्फेयर की सेल एक्टोडर्म बनाती है, लेकिन जैसे उसको वेजिटल रीजन पे उन्होंने प्लेस कर दिया तो वो देखा कि वो डिफ्रेंशिएट होके मीजोडर्म का फॉर्मेशन करती है। ठीक है, सो तो blastocoel they prevent the contact of the vegetal most cell with the ectoderm cell. ठीक है, until the gastrulation will completed. ठीक है, द गैस्ट्रुलेशन में तीन इंपॉर्टेंट मूवमेंट होते हैं, invagination of bottle cell, involution of mesoderm, epiboly of ectoderm. ठीक है, हम इसको देखते हैं। Invagination of Invagination of bottle cell, ठीक है। अब क्या होता है कि ये ब्लास्टोसील है और ये एनिमल पोल है, ये इसका वेजिटल रीजन है, वेजिटल पोल है, ठीक है। अब यहाँ पे एक स्लिट सी एक डेवलप होता है, ठीक है, और ये क्या बना लेता है, ब्लास्टोपोर का फॉर्मेशन करता है। और सबसे पहले यहाँ जो सेल बनती है वो कौन सी बनती है, बॉटल सेल बनती है। क्या हो रही है, सेल अंदर इन्वेजिनेट हो रही है, ठीक है। जब सेल अंदर इन्वेजिनेट होती है तो एक डिप्रेशन सा वहां पर बन जाता है, ठीक है, एक खाली स्पेस बनती है। तो यूं कहें कि इन्वेजिनेशन का काम यहाँ पर होता है। अब ये सेल अंदर की ओर जा रही है तो बाद में चल के यही सेल क्या बना रही है, आर्केंट्रॉन बनाएगी, तो ये अंदर की ओर धस रही है, ठीक है। तो ये बॉटल सेल आगे चल के इन्वेजिनेट होती है और ये क्या बनाती है, आर्केंट्रॉन का फॉर्मेशन करती है। और जैसे ही आर्केंट्रॉन बनता है ये ब्लास्टोसील जो कैविटी है ये डिस्प्लेस हो जाती है। फिर इसके अंदर काम हो रहा है दूसरा काम, मीजोडर्म की जो सेल्स है वो इन्वोल्यूट कर रही है, ठीक है। अब मीजोडर्म की सेल इन्वोल्यूट करेंगी तो ये जो अपर मोस्ट सेल्स है उसके साथ साथ ये अंदर की ओर मूव कर रही है ऐसे। यहाँ पर कोई भी कैविटी का फॉर्मेशन या यूं कहें कि कोई भी खाली स्पेस जो होती नहीं बन रही है, ठीक है। तो सेल क्या करती है, लगातार इन्वोल्यूट करेंगी तो दूसरी लेयर के सारे सारे अंदर मूव कर जाएंगी, तो कोई भी इन पॉकेट फॉर्मेशन वहां पर नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से मीजोडर्म का फॉर्मेशन होता है। फिर तीसरी जो सेल होती है वो होती है एंडोडर्म, जो कि ये योकी रीजन वाली जो सेल्स हैं ये कि ये एंडोडर्मल सेल्स होती हैं, ठीक है। और इसमें क्या बनता है, एक लिप लाइक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन होता है जिसे हम बोलते हैं डोर्सल ब्लास्टोपोर लिप, ओके। तो मीजोडर्मल की सेल्स जो होती है वो इन्वोल्यूशन करती है, ओके। तो इस तरीके से तीन इंपॉर्टेंट जो गैस्ट्रुलेशन मूवमेंट है वो यहाँ पे देख सकते हैं। और एक और चीज होती है इसमें, जो एक्टोडर्म की जो सेल्स होती है उनकी थिनिंग होती है। ये, ये पहले इस रीजन तक ही कवर थी, धीरे धीरे ये सेल क्या होंगे, मूव करेंगी, इनमें थिनिंग हो जाएंगी और ये पूरे के पूरे एम्ब्रियो को कवर करेंगी। इस तरीके से क्या करेंगी, एक्टोडर्मल सेल का फॉर्मेशन ये करेंगी। अब बात करते हैं हम स्पीमैन गोल्डमैन, स्पीमैन और आ, के एक्सपेरिमेंट के बारे में, जिन्होंने कहा था, जिनने कुछ एक्सपेरिमेंट किए और उन्होंने क्या कहा कि आ, ये फर्स्ट एक्सपेरिमेंट है। उनने एक एम्ब्रियो लिया एट सेल स्टेज का और उसे हल्का सा बेबी हेयर से बांध दिया और इस तरीके से बांधा कि जो सारे के सारे न्यूक्लियर है ना वो एक ही साइड चले गए, राइट।
और फिर उसके बाद उन्होंने उसको डिवाइड होने दिया। जब ये 16 साल स्टेज पर आया तो उसमें से एक एम्ब्रियो को अलाउ करा कि वो दूसरे एंड पर मूव कर जाए। तो एक एंड, एक जो एग है वो, एक न्यूक्लियाई जो है वो मूव कर जाता है, ठीक है। फिर उन्होंने देखा आफ्टर 14 डेज कि इसमें दो एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हो गया है, ठीक है। तो स्पीमैन ने इससे ये बताया कि जो डॉर्सल ब्लास्टोपोर लिप होती है जिसको हम ऑर्गेनाइजर कहते हैं, ठीक है, और उनने ये भी बताया कि इस एक्सपेरिमेंट से कि अर्ली स्टेज के अंदर जितने भी डिवीजन जो होते हैं उसमें जितने भी न्यूक्लियर बनते हैं वो सब के सब आइडेंटिकल होते हैं। हर एक न्यूक्लियर में ये कैपेसिटी होती है कि वो कंप्लीट एक ऑर्गेनिज्म को फॉर्म कर सके, ठीक है। फिर हमने एक एक्सपेरिमेंट और किया, ये बता रहा था ग्रे क्रेसेंट के बारे में, ठीक है। और उन्होंने क्या किया कि एम्ब्रियो को इस तरीके से टैग किया कि ग्रे क्रेसेंट जो है वो उसमें फर्स्ट cleavage के बाद दोनों पार्ट के अंदर मूव कर गया, उसे उसने आगे डिवाइड होने दिया, ग्रो कर पाया और देखा कि दो कंप्लीट नॉर्मल development हो रहा है, दो कंप्लीट एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हो रहा है। फिर उन्होंने दूसरा एक्सपेरिमेंट किया इसी के अंदर कि उन्होंने एम्ब्रियो को इस तरीके से रोटेट कराया कि ग्रे क्रिसेंट है इसके सिर्फ एक ही हिस्से में रह गया, दूसरे हिस्से में ग्रे क्रिसेंट नहीं गया, ठीक है। तो जिस हिस्से में ग्रे क्रिसेंट पहुँच गया उस सेल के development के बाद एक कंप्लीट एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हुआ, और जिस हिस्से में ग्रे क्रिसेंट नहीं आया उससे एक बेली पीस का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है। तो इससे ही उनने कंक्लूजन निकाला कि ग्रे क्रिसेंट जो होता है एक नॉर्मल development के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ग्रे क्रिसेंट जो होता है उसकी वजह से development जो है वो इजीली हो जाता है, ठीक है। ग्रे क्रिसेंट ही गैस्ट्रुलेशन को स्टार्ट करता है और यही क्या करता है, ऑर्गेनाइजर का काम भी यही शुरू करता है, ठीक है। फिर उन्होंने तीसरा एक्सपेरिमेंट किया और ये तीसरा एक्सपेरिमेंट जो है ये स्पेसिफिकेशन को समझा रहा है। उन्होंने ट्रांसप्लांटेशन किया, एक अर्ली गैस्ट्रुला में और दूसरा लेट गैस्ट्रुला में। उन्होंने उन्होंने प्रिजम्पटिव न्यूरल एक्टोडर्म सेल ली और उसको ट्रांसप्लांट कर दिया प्रिजम्पटिव एपिडर्मिस के वहां, ठीक है। और फिर उसके बाद उन्होंने देखा कि आगे चल के क्या हो गई, ये इसने एपिडर्मिस सेल का ही फॉर्मेशन जो है ये करा है, ये कब हुआ? अर्ली गैस्ट्रुला में। फिर उसके बाद उनने दूसरा एक्सपेरिमेंट देखा, प्रिजम्पटिव न्यूरल एक्टोडर्म की सेल्स थी, ट्रांसप्लांट करा उन्होंने लेट गैस्ट्रुला के अंदर, ठीक है। अब प्रिजम्पटिव एपिडर्मिस की जगह कौन सी सेल लगी? प्रिजम्पटिव न्यूरल एक्टोडर्मल सेल लगी, लेट गैस्ट्रुला में करा है, ठीक है। अब ये यहाँ पे उन्होंने देखा कि क्या हुआ कि यहाँ पे न्यूरल प्लेट का फॉर्मेशन हो गया है। ओके, तो उन्होंने स्पेसिफिकेशन को बताया कि सेल्स जो होती है ऑटोनोमस स्पेसिफिकेशन करने के बाद जो होती है सेल डिटरमाइंड रहती है, वो वही फैट बनाती है जो उसको बनाना होता है। कंडीशनल स्पेसिफिकेशन के बाद सेल्स जो होती है वो कंडीशनल जो कि regulative development कहलाता है, जिसमें सेल्स जो होती है अपने आसपास के सराउंडिंग एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग जो होती है वो फॉर्मेशन करती है। ओके, फिर उन्होंने नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट करा, एक और एक्सपेरिमेंट किया, ठीक है, और सेकेंडरी axis के फॉर्मेशन को बताया। उसने दो एम्ब्रियो लिए, एक पिगमेंटेड एम्ब्रियो था, दूसरा अनपिगमेंटेड एम्ब्रियो था। उसने पिगमेंटेड एम्ब्रियो के डॉर्सल ब्लास्टोपोर लिप को लिया और अनपिगमेंटेड एम्ब्रियो के वेंट्रल रीजन पर उसको ट्रांसप्लांट कर दिया, ठीक है। अब आगे इसको development उनने होने दिया और फिर देखा कि दो axis का फॉर्मेशन हो रहा है। प्राइमरी इन्वेजिनेशन तो हो ही रहा था पहले ही, ठीक है। अब यहाँ वेंट्रल वाली पार्ट की जगह सेकेंडरी इन्वेजिनेशन हो गया है, ठीक है। तो आगे चल के क्या हुआ, दो कंप्लीट एम्ब्रियो जो है बन गए हैं। तो ये डॉर्सल ब्लास्टोपोर लिप क्या दो काम कर रही है यहाँ पर। पहला ये कि ये जो वेंट्रल जो टिश्यू थे यहाँ के, उसकी फैट को चेंज कर रही है, और दूसरा ये कि सेकेंडरी एम्ब्रियो के फॉर्मेशन को ये कर रही है, ठीक है। अब हम बात करते हैं, अब इन्होंने क्या किया नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट के लिए, उन्होंने एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मेसोडर्म तीनों लेयर को उन्होंने अलग-अलग कर लिया, ठीक है। और फिर देखा कि क्या development होता है, तो उन्होंने देखा कि वो कुछ भी नहीं बना पा रही है। फिर उन्होंने क्या किया, इन एक्टोडर्म को एंडोडर्म के साथ मिला दिया। फिर आगे देखा कि क्या फॉर्मेशन हो रहा है, तो उन्होंने देखा एक तीसरी एक लेयर जो है वहां पे डेवलप हो गई है और उन सेल्स ने मेसोडर्म का फॉर्मेशन कर लिया है, ठीक है। फिर उन्होंने एक और चीज देखी कि मीजोडर्म का फॉर्मेशन करने के लिए क्या हुआ कि डोर्सल मोस्ट रीजन से, डोर्सल के मोस्ट वेजिटल रीजन से कुछ ऐसे सिग्नल जो है ये निकलते हैं, ये सिग्नल निकल रहे हैं और ये सिग्नल आगे चल के क्या करते हैं, मीजोडर्म का फॉर्मेशन कर लेते हैं। ठीक है, तो डोर्सल मेसोडर्म सेल्स जो हो रही है, इनका फॉर्मेशन हो रहा है और इनको कौन बना रही है, एंडोडर्म की सेल्स जो बना रही है। और न्यूकूप सेंटर जो होता है, यहाँ पे एक उन्होंने एक नई चीज बताई कि न्यूकूप सेंटर का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, और ये डोर्सल मेसोडर्म की सेल्स जो होती है ये कुछ सिग्नल इंड्यूस कर रही है और ये ऊपर ऑर्गेनाइजर बन रहा है। ठीक है, और इसके बिल्कुल नीचे वाला ये हिस्सा जो है ये कहलाता है न्यूकूप सेंटर। ठीक है, ये क्या कर रहा है, मेसोडर्मल इंड्यूसिंग सिग्नल को है ये आ, को ये देता है, मेसोडर्म इंड्यूसिंग सिग्नल्स जो है ये देता है। ठीक है, तो फर्टिलाइजेशन से पहले बीटा कैटेनिन जो था वो पूरे इसमें स्प्रेड था, लेकिन फर्टिलाइजेशन के बाद जो बीटा कैटेनिन होता है इसी डोर्सल साइड पे जो है ये पाया जाता है। ठीक है, तो न्यूकूप सेंटर क्या कर रहा है, high expression of nodal related protein. जहां न्यूकूप सेंटर होगा वहां पे नोडल रिलेटेड प्रोटीन है, एक्स एन आर है, उसका एक्सप्रेशन बहुत ज्यादा हाई होगा। ये क्या करा रहे हैं, प्राइमरी ऑर्गेनाइजर को इंड्यूस करा रहे हैं। ठीक है, हम उसी को डोर्सल ब्लास्टोपोर लिप की डोर्सल मेसोडर्म के सेल है, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, ऑर्गेनाइजर बोल रहे हैं। इस पे मेसोडर्म एंडोडर्म की सेल इन्वॉल्व है। ठीक है, अब क्या और एक चीज और बताई कि बीटा कैटेनिन जो होता है इस डोर्सल वाले रीजन पे होता है। ठीक है, तो ये जो है ये इसका इसका डोर्सल रीजन है, ये इसका वेंट्रल रीजन है। ठीक है, तो डोर्सल वाले रीजन पे बीटा कैटेनिन होता है। बीटा कैटेनिन के अलावा यहाँ पे वेज वन और वेज टी भी होता है। वेज वन और वेज टी वेंट्रल साइड पे भी होता है, लेकिन डोर्सल साइड पे इसके साथ कौन है, बीटा कैटेनिन है। और कौन है यहाँ पे, एक्स एन आर प्रोटीन है, यानी कि नोडल रिलेटेड proteins जो होते हैं यहाँ पर पाए जाते हैं। और अल्टीमेटली ये क्या करेंगे, प्राइमरी ऑर्गेनाइजर का फॉर्मेशन करेंगे। तो डोर्सल साइड पे बीटा कैटेनिन, वेज वन और वेज टी होते हैं जो कि एक्स एन आर प्रोटीन का हाई एक्सप्रेशन करते हैं और यहाँ पे डोर्सल मेसोडर्म बनता है। और वेंट्रल साइड पे वेज वन और वेज टी प्रोटीन होते हैं और यहाँ पे कोई भी एक्सप्रेशन नहीं होता, एक्स एन आर प्रोटीन का कोई भी एक्सप्रेशन नहीं होता। अल्टीमेटली यहाँ पे क्या बनता है, वेंट्रल मेसोडर्म बनते हैं, जहाँ पे दूसरे प्रोटीन पाए जाते हैं B M P four, B M P two, X, W N T eight. ठीक है, तो न्यूकूप सेंटर क्या कर रहा है, Nieuwkoop centre they inducing इंडक्शन ऑफ प्राइमरी ऑर्गेनाइजर, ठीक है, ये एक चीज। दूसरी चीज इनिशिएशन ऑफ गैस्ट्रुलेशन, तीसरी चीज डॉर्सल लिप फॉर्मेशन। तो ये तीन काम कौन कर रहा है? न्यूकोप सेंटर कर रहा है। और इंडक्शन ऑफ प्राइमरी ऑर्गेनाइजर का जब काम हो रहा है तो ये क्या कर रहा है, ये तीन इंपॉर्टेंट जो proteins हैं उनके एक्सप्रेशन को इंड्यूस कर रहा है, नोगिन, कॉर्डिन एंड फोलिस्ट्रेशन, ठीक है। और यही प्रोटीन क्या कर रहे हैं इस जगह पे डॉर्सल, ये डॉर्सल फैक्टर है, ये डॉर्सल पार्ट बना रहे हैं और इस जगह पे ये B M P two and B M P four को इनहिबिट कर रहे हैं, जबकि वेंट्रल साइड पर B M P two and B M P four पाया जाता है और X W N T eight पाया जाता है, ठीक है। अब हम यहाँ देखते हैं फर्टिलाइजेशन हुआ और फर्टिलाइजेशन के बाद हम आगे का प्रोसेस देखते हैं। यहाँ पे वेंट्रल मोस्ट रीजन पे आ, कुछ जीन्स पाए जा रहे हैं, ठीक है, ये है प्रोटीन पाए जा रहे हैं, डिशेवल प्रोटीन है, ठीक है, वेंट इलेवन है और जीबीपी। और जैसे ही रोटेशन पाया जाता है, कॉर्टिकल रोटेशन पाया जाता है, तो ये सब के सब कहाँ चले जाते हैं, डॉर्सल मोस्ट रीजन पे चले जाते हैं, ठीक है, ये डॉर्सल मोस्ट रीजन पे आ गए। अब क्या हुआ, ये यहाँ पर डॉर्सल मोस्ट रीजन पे जीबीपी और ये पहुंच गए, ठीक है। अब यहाँ पे तीन प्रोटीन है, W N T eleven, DISH और जीबीपी, ठीक है। और ये प्रोटीन जो होते हैं ये यहाँ पे माइक्रोट्यूबुल्स हैं, यहाँ पे ये जुड़े हुए हैं इधर, ठीक है। और ये इस जगह क्या करते हैं, जी एस के थ्री को इनहिबिट करते हैं, ठीक है। ये जी एस के थ्री को इनहिबिट इसलिए करते हैं क्योंकि जी एस के थ्री क्या होता है, बीटा कैटेनिन जो होता है उसको डिग्रेडेट कर देता है, ठीक है। तो अगर इस जगह से जी एस के थ्री को ये इनहिबिट नहीं करेंगे तो ये डॉर्सल रीजन पे भी बीटा कैटेनिन को डिग्रेडेट कर देगा, ठीक है, जिससे इस जगह का जो फैट है वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो इस जगह जी एस के थ्री को इनहिबिट करते हैं। अब यहाँ पे बीटा कैटेनिन स्टेबल हो जाता है और इसके वेंट्रल रीजन पे जी एस के थ्री पाया जाता है, वहाँ पे जी एस के थ्री क्या होता है, बीटा कैटेनिन को डिग्रेडेट कर देता है। इस तरीके से हम इसमें देखेंगे कि वेंट्रल रीजन पे जो बीटा कैटेनिन होता है वो नहीं पाया जाता है और डॉर्सल मोस्ट रीजन पे जो बीटा कैटेनिन है वो पाया जाता है, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं। अब ये बीटा कैटेनिन वेंट्रल रीजन पे डिग्रेडेड हो गया है, ठीक है, डॉर्सल रीजन पे ये स्टेबलाइज हो गया है, ठीक है। अब ये क्या काम करेगा आगे चल के, आ, T C F three protein होते हैं उससे ज्वाइन करेगा, ठीक है। ये फिर आगे चल के, अ, सी एम ओइज और ट्विन एम आर एन ए जो होते हैं उनसे जुड़ता है। यहाँ पे सी एम ओइज और ट्विन एम आर एन ए के जीन एक्सप्रेस होते हैं और सी एम ओइज, ट्विन और T G F beta related protein जो होते हैं वो यहाँ पर बनते हैं, ठीक है। और ये क्या करेंगे आगे चल के गूस्कॉइड जीन एक्सप्रेशन करेंगे और गूस्कॉइड जीन एक्सप्रेशन के साथ ही यहाँ पे तीन जीन का एक्सप्रेशन होगा, नोगिन, कॉर्डिन और फॉलिस्ट्रिन, अ, फॉलिस्टेशन, जो कि इस हिस्से में डोर्सल साइड को बनाएंगे। और यहाँ पे B M P two and B M P four को, अ, ये क्या करेंगे, इनहिबिट करेंगे, ठीक है। तो हम देख सकते हैं इस डायग्राम के अंदर कि किस तरीके से डोर्सल मोस्ट रीजन पे कॉर्डिन, नोगिन और फॉलिस्टेशन जो होते हैं ये पाए जाते हैं। और हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था एक्स एन आर थ्री जो प्रोटीन होता है ये इस रीजन के अंदर डोर्सल पार्ट बना रहे हैं और वेंट्रल रीजन पे बी एम पी फोर जो हो रहे हैं वो पाए जाते हैं, वो वेंट्रल रीजन को डिसाइड कर रहे हैं, ठीक है। इस तरीके से ये हमारा axis formation in amphibia complete हुआ। Thank you.